नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ और आज मैं आपके सामने एक बिल्कुल नया सब्जेक्ट लेकर आया हूँ, संतान भाव फल। आल्दो इस चैप्टर का नाम लिखा हुआ है पुत्र भाव फल, बट आप इसको संतान भाव फल लेके चलिए कि किसी के संतान होगी या नहीं होगी, या संतान होगी तो कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, क्या क्या संतान के योग हैं, ये सारे शास्त्रों में दिए हुए हैं। उन्हीं शास्त्रों के योगों को मैं आज आपके सामने बताने तो चलते हैं, पहला योग देखते हैं कि शास्त्र में क्या कहा गया है। जो भी हमारा वैदिक शास्त्र उसमें कहा गया है, श्लोक है, बहुत सिंपल तरह का योग इन्होंने ये बताया है। ये कहते हैं सुस्था विलग्न शशिनो, सुस्था विलग्न शशिनो, शशि बोलते हैं चंद्रमा को, विलग्न मतलब लगन, सुतभेश जीवा सुस्थान नाथ है शुभ दृष्टि युते सुदजे। अब ये क्या कहते हैं, ये कहते हैं यदि लगन से पांचवें भाव का स्वामी, क्योंकि लगन से ही पांचवें भाव से हम संतान को देखते हैं, तो लगन से पांचवें भाव का स्वामी देखो, चंद्रमा से पांचवें भाव का स्वामी, क्योंकि चंद्र से भी, चंद्र कुंडली से भी देखने का प्रावधान है। और कहा गया है फल दीपिका में और बाकी शास्त्रों में, तो यदि चंद्रमा आपका ज्यादा मजबूत हो तो आपको चंद्र कुंडली का इस्तेमाल करना चाहिए। तो इसलिए लग्न और चंद्रमा से देखना पांचवा स्थान बहुत जरूरी होता है, संतान कैसी होगी। तो पहले लगन से पांचवा स्थान देखिए, उसका स्वामी कहाँ है, चंद्रमा से पांचवें स्थान का स्वामी देखिए वो कहाँ है, और बृहस्पति देखिए। अगर वो अच्छे स्थानों में बैठे हैं, अच्छे स्थानों में बैठे का मतलब छठे आठवें बारहवें भाव में नहीं बैठे, केंद्र त्रिकोण में बैठे हैं, लाभ भाव में बैठे, तो निश्चित रूप से संतान हो, निश्चित रूप से पुत्र होता है। ये आप अपनी कुंडली में चेक कर सकते। शास्त्रों में पुत्र का वर्णन किया है, लेकिन आपको संतान लगाना, क्योंकि पुत्र में और पुत्री में कोई डिफरेंस नहीं होता, तो आपको इन दोनों के लिए संतान का इस्तेमाल करना है। जहां भी पुत्र लिखा है आप सोचिए संतान का वो होता है, तो निश्चित रूप से संतान होती है यदि लगन से पांचवें भाव का स्वामी, चंद्रमा से पांचवें भाव का स्वामी और बृहस्पति तीनों अच्छे स्थानों में बैठे। अब यदि पंचम भाव और पंचमेश की तथा शुभ ग्रहों की दृष्टि हो पंचम भाव पर, अगर पंचम भाव जो संतान का भाव होता है उसमें पंचमेश की दृष्टि हो, तो हम ये जानते हैं कि जो भी ग्रह अपने भाव को देखता है या भाव में बैठता है वो उस भाव को मजबूत करता है। तो पंचम भाव पर यदि पंचमेश की दृष्टि होगी और साथ में शुभ ग्रहों की दृष्टि मिल जाए, शुभ ग्रह कौन से हमारे, बृहस्पति, शुक्र, चंद्रमा और बुध, तो इन शुभ ग्रहों की दृष्टि हो जाए और छठे आठवें बारहवें भाव के स्वामी इनके साथ ना बैठे हों, पांचवें घर में ना बैठे हों, तो भी निश्चित रूप से संतान पैदा होती। ये भी एक नियम है। इसके अलावा लग्नेश और पंचमेश एक साथ बैठे, लग्नेश और पंचमेश, लगन का स्वामी और पांचवें भाव का स्वामी, और ये हम कहते हैं कि लगन का स्वामी जहां बैठता है, लगन का स्वामी और भाग्य का स्वामी, वहां उस ग्रह की और उस भाव की वृद्धि करता। तो लग्नेश और पंचमेश एक साथ बैठे होंगे और एक दूसरे घर में बैठे हो या उनके अंदर क्षेत्र परिवर्तन, तो भी निश्चित रूप से संतान प्राप्त हो। लग्नेश पंचमेश एक साथ बैठे हों, उन पे बहुत ज्यादा अशुभ प्रभाव ना हो या उनमें क्षेत्र परिवर्तन हो, तो भी निश्चित रूप से संतान की प्राप्ति होती है। ऐसा नियम भी शास्त्रों में वर्णित। दूसरा नियम क्या बोलते हैं और बोलते हैं, लग्नाम रेड्य शशिनाम सुतभेषु पाप युक्ते शिते सुत शुभेर युते क्षितिषु, ये क्या बोलते हैं? ये कहते हैं ये वो वाले योग हैं जिनमें संतान नहीं होती या होकर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो जाती। तो निम्नलिखित योग जो है, जो इसमें योग बताए गए हैं, ये संतान के लिए बाधा कारक। ये कहते हैं लग्न, चंद्रमा और बृहस्पति, तीनों चीज देख लीजिए आप, लग्न देख लीजिए, चंद्रमा देख लीजिए, बृहस्पति, इनसे पंचम स्थानों में पाप ग्रह हो या पाप ग्रह की दृष्टि हो, उन स्थानों में शुभ ग्रह ना बैठे हों तो निश्चित रूप से संतान के लिए बाधा कारक हो। देखिए कितना महत्वपूर्ण रोल है लगन से पंचम, चंद्र से पंचम और बृहस्पति। तो लगन से पंचम, क्योंकि लगन तो लगन होता है, आप स्वयं है, चंद्रमा भी लगन होता है और बृहस्पति पुत्र का संतान का कारक। तो इन सबसे पांचवें स्थान में, क्योंकि बृहस्पति, आप कभी जब कुंडली देखते हैं तो लगन से संतान देखना है तो लगन से पांचवा देखें, चंद्रमा से पांचवा भी आप देख सकते हैं क्योंकि चंद्र कुंडली का भी प्रावधान, और कारक से भी पांचवा भाव आप देख सकते हैं। कारक कौन है? गुरु, तो गुरु से ही पांचवा भाव आप देख लीजिए। इन तीनों भाव को चेक कर लीजिए, अगर तीनों भाव में खराबी आती है तब तो आप कहेंगे हाँ साहब संतान होने में बाधा, लेकिन अगर नहीं है तो आप ऐसा मत बोलिए कि संतान नहीं होगी। आपने सिर्फ पांचवा भाव देखा लगन से और पांचवें भाव के ऊपर ही आपने निर्णय दिया, नहीं, आपको चंद्र से पांचवा और गुरु से पांचवा भी देखना होगा, कारक से पांचवा भी देखना। तो लगन, चंद्रमा और बृहस्पति से पंचम स्थान पाप ग्रहों से युक्त हो या अद्रस्त हो और उन स्थानों में शुभ ग्रह न बैठे हो, ना शुभ ग्रह उन्हें देखते हो, तो निश्चित रूप से संतान में बाधा कारक। लगन, चंद्रमा और बृहस्पति से पांचवें स्थान के स्वामी, वहां तो पांचवें स्थान में बैठे हो, लगन और चंद्रमा और बृहस्पति से पांचवें स्थान में दुष्ट ग्रह बैठे हों। यहाँ वो कहते हैं कि लगन, चंद्रमा और बृहस्पति से पांचवें स्थान के स्वामी जो हैं, यदि वो दो स्थान में पड़े हों, दो स्थान कौन कौन से हैं हमारे? छठा, आठवां और बारहवां। यदि दो स्थान में पड़े हों तो भी संतान में बाधा कारक। ये भी आपको चेक करना चाहिए कि लगन से पांचवें भाव का स्वामी, चंद्रमा से पांचवें भाव का स्वामी और बृहस्पति से पांचवें भाव का स्वामी, क्या तीनों दो स्थान में हैं? अगर तीन में से दो भी दो स्थान में है तो भी निश्चित रूप से बाधा होगी। केवल लगन से ही मत निर्णय लीजिए, यही मैं बार बार आपसे बताना चाह रहा हूँ, शास्त्रों में यही लिखा। लगन, चंद्रमा और बृहस्पति से पांचवें स्थान के स्वामी जो हैं वो पाप ग्रहों के बीच में हो, पांचवा स्थान लगन से पांचवा पाप कतरी में हो, चंद्रमा से पांचवा स्थान पाप कतरी में हो, गुरु से पांचवा स्थान पाप कतरी में हो, तो भी निश्चित रूप से संतान के लिए बाधा कारक हो। तो ये आपको श्लोक समझ में आया होगा, बहुत इंपॉर्टेंट श्लोक है, याद रखिए इसको। दूसरा कहता है श्लोक के अंदर, पापे स्वच्छ गेते सुते तनय भाके तस्मिन सपापे पुनः पुत्रा स्यूर बहुला शुभ स्वभनवे सोने सुते पुत्रा। ये क्या कहते हैं? ये कहते हैं कि साहब देखिए, किसी भी कोई ग्रह यदि पंचम स्थान का स्वामी होके पंचम भाव में ही बैठा, ये तो हम जानते हैं कि जो भी भाव अपने ग्रह से देखा जाता हो, अपने स्वामी से देखा जाता हो, या अपने भाव के स्वामी से वो द्रस्त हो, या भाव का स्वामी भाव में बैठा हो, तो वो भाव की वृद्धि हो। तो यदि पंचम भाव का स्थान का स्वामी जो है वो पंचम स्थान में ही बैठ, लगन से पंचम स्थान का स्वामी पंचम भाव में बैठ जाए तो संतान निश्चित रूप से हो। और यदि कोई शुभ ग्रह, शुभ ग्रह कौन से हैं? चंद्रमा, बुध, गुरु और शुक्र। गुरु शुक्र तो निर्विरोध रूप से शुभ शुभ ग्रह हैं। चंद्रमा और शुक्र, चंद्रमा और बुध का देखा जाता है कि वो कंडीशनल होते हैं। चंद्रमा शुक्ल पक्ष का हो तो शुभ ग्रह होता है, बुध किसी अशुभ ग्रह के साथ ना बैठा हो तो शुभ हो। तो शुभ ग्रह राशि का स्वामी होकर पंचम में हो, पंचम भाव का जो ग्रह स्वामी है, मान लिया शुभ ग्रह है और वो पंचम भाव में बैठा है और साथ में वहां पर पाप ग्रह बैठ जाए, शनि, मंगल, राहु, केतु, सूर्य, या उनकी दृष्टि हो जाए, दो या दो से अधिक पाप ग्रह बैठे हो या उनकी दृष्टि हो जाए तो भी संतान को नष्ट कर, ये भी ध्यान देने वाली। तो कहने का तात्पर्य यह है कि पाप ग्रह यदि स्वराशि का भी होगा तो अपने स्थान को नहीं बिगाड़े। अगर पाप ग्रह पंचम भाव का स्वामी है और वो पंचम भाव में बैठा है तो उसको नहीं बिगाड़ेगा, किंतु यदि वो दूसरे घर में बैठा है तो उसको अवश्य। तो ये आप निर्णय लगा सकते हैं कि पाप ग्रह जहां भी बैठते हैं अपने घर को छोड़कर उस घर की हानि। इसके अलावा दिया हुआ है कि वृष, सिंह, कन्या और वृश्चिक अल्पसुत राशि कहलाती, कम संतान वाली। यदि पांचवें भाव में वृष राशि हो, सिंह राशि हो, कन्या राशि हो और वृश्चिक राशि, तो ऐसे इंसान के संतान कम हो, अल्पसुत राशि की है। और यदि होती भी है संतान तो वो बहुत समय के भी, कई बार देखा हुआ किसी किसी कुंडली में लोग आते हैं, वो कहते हैं सर संतान हुई नहीं है, बहुत डिले, या किसी किसी के सात आठ साल बाद, छह साल बाद, आठ साल बाद शादी के संतान होती है, तो उसका रीजन एक ये भी हो सकता है कि आप ये देखिए कि उसके पांचवें भाव में वृष, सिंह, कन्या और वृश्चिक जो अल्पसुत राशि है वो तो। फिर वो नियम से कहते हैं सूर्य चाल्प सुतक्षंगे निधन गे मंदे कुजे लगन गे लग्नाष्ट व्यय गे, लग्नाष्ट यानी लगन भाव, अष्टम भाव और व्यय भाव, शनिड्य रुधिर विश्वापाल सुते चंद्र लाभ गते गुरु स्थित सुत स्थाने सपापे भवे। ये क्या बोलते हैं इस इस श्लोक के अंदर तीन तीन योग बताए। इस तीन योग क्या है? वो कहता है कि इन तीनों योगों में से यदि कोई भी योग कुंडली में अवेलेबल है तो जातक के बहुत काल बीतने के बाद, बहुत यत्न करने पर संतान होती है। ये भी एक, ये भी योग है, वो भी था अल्पसुत राशि का कि बहुत काल के बाद संतान पैदा होती है अगर अल्पसुत राशि हो पंचम भाव में। और ये भी नियम है कि बहुत यत्न करने के बाद संतान पैदा होती है अगर पंचम में अल्पसुत राशि हो और उसमें सूर्य हो, शनि आठवें घर में हो और मंगल लगन। ये तो ये तो हमने पीछे भी पढ़ लिया है कि पंचम भाव में अल्पसुत राशि हो, सूर्य हो उसमें बैठा हुआ और शनि आठवें घर में हो और मंगल लगन में, शनि लगन में हो, बृहस्पति अष्टम में हो और मंगल बारहवें घर में तथा पांचवें घर में अल्पसुत राशि, ये भी नियम है। अगर पांचवें घर में अल्पसुत राशि है और शनि लगन में बैठा है और बृहस्पति अष्टम में और मंगल बारहवें घर में बैठा है तो भी अल्पसुत, तो भी संतान बहुत ही यत्न के बाद और बहुत ही जवानी बीतने के बाद होती है। चंद्रमा ग्यारहवें भाव में हो, बृहस्पति से पांचवें घर में पाप ग्रह हो और लगन में कई ग्रह, लगन में कई ग्रह बैठे हैं, मान लिया दो या दो से अधिक ग्रह लगन में बैठे हुए हैं, चंद्रमा ग्यारहवें घर में है और बृहस्पति से पांचवें घर में पाप ग्रह है, तो भी संतान बहुत समय बाद हो। तो ये थे संतान के बारे में कुछ नियम जो मैंने आपको इस वीडियो में बताए। अभी ये चैप्टर चलेगा, आने वाली वीडियोज में मैं आपको और नियम बताऊंगा जो संतान के विषय में दिए गए शास्त्रों में। आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो काइंडली लाइक जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, मोटिवेशन बढ़ता है। और इसके अलावा हम लोग अपनी advance astrology, astrological remedies, tarot card, numerology, इन सब की क्लास भी हमारे यहाँ चलती है। जो लोग इच्छुक हों वो अपना नामांकन करा सकते हैं दिए गए नंबर पर संपर्क। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।